हलो फ्रेंड्स नमस्कार श्वागत है आपका कुस्वाब प्रपर्टी जाइपक शंसन पटपरगज में मैं आपका दोस्त संत कुमार आप देख रहे हैं एक दो वेड्रों का फ्लैड जो की शरांस कॉपरेटिव गुरूफ फासिंग सोसाइटीज के अंदर मल्टी स्टोरी म सेवन्थ फ्लोर पे हैं इस समय जो कि सेवन्थ फ्लोर इस बिल्डिंग का टॉप फ्लोर है और एक फ्लोर पे टोटल चार फ्लोर है यहां पर जिसमें के सामने की तरफ आप देख रहे हैं जो गैजरी दिख रहे हैं यहां पर मैन इंट्रेंस और यह सामने बालकनी से जो है सेपरेट इंट्री बनती है सेकेंड बेड्रूम की इसका जो एरिया है लगभग एक हजार पचास स्वेर फिट है फ्री होल प्रॉपर्टी है एक करोड़ पचीस लाख रुपए की फ्लैट ओनर की तरफ से इसके रेट रखे गए है सुसाइटी का जो मेंटिनेंस है लगभग 3,000 रुपए है फ्री होल प्रॉपर्टी होने की वज़े से किसी भी बैंक से आपको मार्केट वैलू का 80% मिल जाता है साब सुतरा इंवाल्मेंट है पास पास की लोकलिटी बहुत अच्छी है मेट्रो इस्टेशन बिन्वान नगर मंदावली से मात्र पाँच मिनट की वाक्इन डिस्टेंस पर यह सुसाइटी इस्तित है एनेज 24 के बिलकुल पार्ल्ल की सुसाइटी है तो एंट्री और एक्जिट बिलकुल एजली हो जाती है जैसे हम इंट्री करते हैं इंट्री करते हैं ड्राइंग और डाइनिंग का इस स्वेस लेफ्टरण की तरफ यह किचन आ गया किचन में जैसे कि देख रहे हैं सारा काम हो रखा है इस फ्लैट के अंदर जो ओडन वर्क है बहुत ही अच्छा हो रखा है रेडियू टू शिप् के पता चली रहा है राइट हैं पे आप देख रहे हैं सामने की तरफ पूरा ऊडवर को रखा है लेफ्ट हैं पे किचन के साथ बालकनी आई पेक्षंसन पटपटगज में यादि आप प्रॉपर्टी देख रहे हैं और इसमें आप यूटूब पे हैं तो आपको हमारा चैनल तुरूंत सब्सक्राइब कर लेना चाहिए तो कि आई पेक्षंसन से संबंधित जो भी प्रॉपर्टी होती हैं इस चैनल पे सब्सक्राइब कर देख रहे होंगे आगे तक जो सामने के तरफ पंखा दिख रहा है वह बालकनी का एडिया है जो की किजन के साथ मर्ज कर लिया गया है इसके साथ में एक स्टोर रूम इस्टोर रूम का भी साइब काफी अच्छा है इस्टोर रूम इस्टोर रूम के साथ आगे बढ़ते हैं तो यह आपका 28 ट्वालेट कम बाथ रूम आप देख रहे हैं कि इसके अंदर जो भी फेटिंग्स हैं सारी अले इस्टोर रूम काफी अच्छा काम किया हुआ फ्लैट है रेडी टू सिप्ट है फर्स्ट बेडरूम इस्टोर रूम अठाई ट्वालेट बाथ रूम इस बेडरूम के अंदर एक तरीके से दो बालकनिया अपने को मिलती हैं जैसे ही लिप से वाइट है कि सामने आप देख रहा है यह ग्रीन बेल्ट है ग्रीन की आगे इंजिनियर्स चेट अपार्टमेट पूरा व्यू सामने की तरफ से काफी अच्छा आता है वह देख रहा है वे श्विनों नजर अगर वाली कमें तर्म आई पीक्षंसन पटपडगज में याद आप किसी तरह की कोई प्रॉपर्टी देख रहे हैं रेंड पर चाहिए पर्चेस करना है तो हमने डिसक्रप्शन पे नंबर दे दिये हैं स्क्रीन पी नंबर डिस्प्ले हो रहे हैं ठीक वैसे यह प्रॉपर्टी सेल आउट या रेंड आउट करना चाह रहे हैं तब भी आप हमें कॉल कर सकते हैं स्क्रीन पर नंबर डिस्प्ले हो रहे हैं कि ड्राइंग एंड डैनिंग के साथ ही यह सेकंड बेड्रूम हो गया लेफ्ट हैं पर और यह मास्टर बेड्रूम इसे कह सकते हैं साइज आप देखेंगे तो बहुत ही लग्जीडियस है इसका आप देख रहे हैं डबल बिट पड़े हुए हैं इधर भी मोमेंट के लिए जगह है आगी की तरफ भी मोमेंट के लिए जगह हैं सारा काम रहा है और सामने जो यह सेकंड पंखा देख रहे हैं यह बालकनी का दूसरे वेड्रूम के साथ दूसरा ट्वालेट कम बातरूम बालकनियों की बात करें तो इस वेड्रूम के साथ आपको जो है इस फ्लैड के साथ आपको चार बालकनिया मिलती है दोनों बेड्रूमों के साथ किचन के साथ इंट्री करते ही राइट हैंड का जो पैसे साता है आदे बालकनी वो इसी वाले फ्लैड के साथ है इस वेट्रूम के साथ भी जो बालकनी है उससे जो अपने को लोकेशन व्यू मिलता है बहुत इशानदार है क्योंकि शरांस अपार्टमेंट के टू साइड एल टाइप का जो है ग्रीन बेल्ट पार्क है सामने की तरफ एवीबी पब्लिक स्कूल तदा इसके पिछे वाले गेट से आप जो है पिछे की तरफ कमर्सियल कॉम्प्लेक्स हैं वहां पर जा सकते हो आप अजनता अपार्टमेंट के ठीक सामने इस सुसाइटी में यह सामने की तरफ देख रहे हैं यह पांच में फ्लोर तक की बिल्टिंग है और अभी हम अभी साथ फ्लोर पर हों इस तरीके से अभी हमने जो देखे हैं वह दो वेड्रूम दो ट्वाइलेट एक इस्टोर रूम ब्राइंग और डैनिंग किचन बालकनीज आसा करता हूं फ्लेट आपको पसंद आया होगा यदि आपको पसंद आ रहा है इससे किसी तरह की कोई कौरिक है तो आप बेज़ेजक हमें कॉल कर सकते हैं डिस्कॉप्शन में हमने नंबर दे दिये हैं स्क्रीन पर भी नंबर डिस्प्ले हो रहे हैं बहुत बहुत धन्यवाद